बहुत ज़्यादा देर तक सन एक्सपोजर की वजह से या फिर आउटडोर एक्टिविटीज़ करने की वजह से हमारी स्किन को थोड़ा बहुत नुकसान पहुंच ही जाता है। बीट sunburn, टैन या फिर सन एलर्जी ही क्यों ना हो, अल्ट्रावायलेट रेज के डायरेक्ट कांटेक्ट में आने की वजह से हमारी स्किन पे इचिंग जैसा सेंसेशन होता है एंड सूजन जैसी परेशानी होती है। थोड़ी देर भी सन से एक्सपोजर होता है, इवन शॉर्ट टाइम के लिए भी सन से एक्सपोजर होता है तो देयर is sunburn, patient की स्किन जल जाती है। बहुत जल्दी रिजल्ट देखने को मिलता है with the frequent repetition of this homeopathic medicine. जो स्किन रहती है वो बैक टू नॉर्मल हो जाती है। सो this is a sun से एक्सपोजर होता है एंड इचिंग स्टार्ट हो जाती है।
Is a very wonder.
बहुत ही अनहेल्दी एंड ड्राई स्किन होती है पेशेंट की, बहुत सारे पिंपल्स लाइक इरप्शंस होते हैं। homeopathy का एक गोल्डन रूल होता है कि the better you feel the minimum dose you should take. जैसे जैसे आप अच्छा फील करते रहते हैं तो जो भी डोज है वो हम कम करते हैं पेशेंट के अंदर, लाइक थ्री डोज से फिर दो, और फिर अगर आप उससे भी अच्छा फील कर रहे हैं तो फिर सिंगल डोज लेना है। गर्मी स्टार्ट हो गई है एंड अब तो बहुत सारे बच्चों के स्कूल की छुट्टियां भी स्टार्ट होने वाली होंगी। यही समय होता है जब लोग अपनी फैमिलीज के साथ वेकेशन पे जाते हैं, they have lot of fun, बहुत सारा एंजॉय करते हैं। ऐसे में टेंशन सिर्फ एक होता है, कैसे खुद को एंड अपनी फैमिली को इस हार्मफुल सन रेज के अगेंस्ट प्रोटेक्ट करें। दो हम बहुत ज़्यादा पानी पीते हैं, अपने आप को हाइड्रेटेड रखते हैं, अपनी स्किन को हाइड्रेटेड रखते हैं, बेस्ट सनब्लॉक यूज़ करते हैं, बट फिर भी बहुत ज़्यादा देर तक सन एक्सपोजर की वजह से या फिर आउटडोर एक्टिविटीज़ करने की वजह से हमारी स्किन को थोड़ा बहुत नुकसान पहुंच ही जाता है। बीट sunburn, टैन या फिर सन एलर्जी ही क्यों ना हो। तो अगर आपके भी मन में ये इस चीज़ को लेकर चिंता है तो आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अपने वेकेशन की गाड़ी को फुल स्पीड में चलने दीजिए, बिल्कुल स्टॉप मत करिए। लेकिन उसके लिए आपको मेरा ये वीडियो कंप्लीट देखना पड़ेगा, क्योंकि मैं आपके साथ आज शेयर करने वाली हूँ कुछ वंडरफुल homeopathic मेडिसिन जो कि sunburn का, सन टैन का एक बहुत ही अच्छा सोल्यूशन है। बहुत जल्दी, बहुत इफेक्टिवली एंड बहुत कम टाइम में आपकी सारी सन से रिलेटेड जो स्किन प्रॉब्लम्स हैं उनसे छुटकारा दिलाने में काफ़ी हेल्पफुल है ये मेडिसिन। सो, मेरा ये वीडियो एंड तक देखें। नमस्ते, मैं डॉक्टर ragini और आप देख रहे हैं आपका अपना हेल्थ चैनल the CUROPATH. अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हैं, if you are new to my channel, then जाइए फटाफट से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एंड साथ में लगे बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन कॉल पे सेट करना बिल्कुल ना भूलें, सो that मैं जब भी कोई हेल्थ अपडेट शेयर करूँ आपके साथ या फिर लाइव हूँ आपसे बातें करने के लिए, आपसे चिट चैट करने, आपकी क्वेरीज का रिप्लाई देने के लिए, तो आपको उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। So let's not waste some more time and directly हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। जानते हैं सबसे पहले तो sunburn क्या है एंड then उससे रिलेटेड homeopathic medicine. धूप के कांटेक्ट में आने की वजह से आपकी स्किन को नुकसान पहुंचता है, इवन आपके स्किन की हेल्थ भी अफेक्टेड होती है, स्पेशली इन समर्स। बहुत ज़्यादा देर तक एंड बहुत हार्श सन रेज के कांटेक्ट में रहने की वजह से आपकी स्किन झुलस जाती है, स्किन पे रेड कलर के स्पॉट्स नजर आने लगते हैं, इसे ही हम sunburn कहते हैं।
ऐसा sun rays and ultraviolet rays के कांटेक्ट में आने की वजह से होता है, इसलिए हम इसे रेडिएशन बर्न भी कहते हैं। अल्ट्रावायलेट रेज के डायरेक्ट कांटेक्ट में आने की वजह से हमारी स्किन पे इचिंग जैसा सेंसेशन होता है एंड सूजन जैसी परेशानी होती है। And sunburn generally open areas पे होता है, like face, neck, back and limbs पे। अभी सन रेज से अपने आप को रिकवर करने में बॉडी की एक अलग ही प्रणाली होती है, एक अलग ही रोल होता है एंड ये थोड़ा टाइम ले सकता है, ये थोड़ा एक लंबा प्रोसेस होता है, लेकिन हमारी बॉडी ऑटोमेटिकली sunburn से हील कर लेती है खुद को, बट इसमें थोड़ा टाइम लगता है। इसलिए अगर हम चाहते हैं कि हमारा जो ये रिकवरी प्रोसेस है बहुत फास्ट हो जाए, जो हमारे स्किन को डैमेज पहुंचा है सन एक्सपोजर की वजह से, वो बहुत जल्दी से जल्दी क्योर हो जाए, तो उसके लिए homeopathic medicine बहुत ही अच्छा काम करती हैं। Homeopathic medicine natural and effective cure provide करती हैं। They provide a gentle cure to sunburn. ये मेडिसिन जो स्किन की ब्लिस्टर फॉर्मेशन की टेंडेंसी होती है उसको कम कर देती है, और अगर ब्लिस्टर फॉर्मेशन ऑलरेडी हो चुका है तो ब्लिस्टर में पस फॉर्मेशन की टेंडेंसी को कम करती हैं। बहुत ही जल्दी एंड बहुत ही इफेक्टिवली जो रेडनेस है एंड जो स्वेलिंग है, जो बर्निंग है, इचिंग है, उसको रिलीफ देती हैं homeopathic medicine. अक्यूट फेज का जो प्रॉब्लम है उसको तो ट्रीट करती हैं homeopathy मेडिसिन। इसके साथ ही साथ अगर बहुत लंबे टाइम तक आप अगर सन के कॉन्टेक्ट में हैं, दो क्रॉनिक कंप्लेंट्स आती हैं, उसको भी मैनेज करने में काफी इफेक्टिव है ये मेडिसिन। homeopathy मेडिसिन काफी सेफ है, बहुत जेंटल क्योर प्रोवाइड करती हैं and with zero side effects. ये मेडिसिन कोई भी यूज कर सकता है irrespective of age and gender. तो आइए जानते हैं ऐसी ही कुछ वंडरफुल homeopathic मेडिसिन के बारे में। Sol. Sol is a very wonderful and beneficial homeopathic medicine for treating cases of sunburn. किसी भी तरह का या किसी भी इंटेंसिटी का sunburn हो, उसको ट्रीट करने के लिए हम सॉल प्रिस्क्राइब करते हैं, be it mild to severe intensity. Skin red नजर आती है एंड बर्निंग सेंसेशन होता है। पेशेंट बहुत ज्यादा सेंसिटिव होता है टू सनलाइट। थोड़ी देर भी सन से एक्सपोजर होता है, इवन शॉर्ट टाइम के लिए भी सन से एक्सपोजर होता है तो देयर is sunburn, patient की स्किन जल जाती है। जो भी अफेक्टेड एरिया रहता है, be it face, neck, back और बैक ऑफ हैंड, वहां पे रैशेस अपीयर होने लगते हैं। स्किन पील ऑफ करती है and there is sensation of burning. बहुत बार पेशेंट्स ये कंप्लेन करते हैं कि शाम के टाइम उनकी इचिंग बढ़ जाती है and specially in chronic cases. बहुत जल्दी रिजल्ट देखने को मिलता है with the frequent repetition of this homeopathic medicine. जो स्किन रहती है वो बैक टू नॉर्मल हो जाती है। So this is a very wonderful homeopathic medicine for treating cases of sunburn. Then we have belladonna. Sunburn के केसेस में जब पेशेंट की स्किन एकदम रेड नजर आती है and there is burning sensation, जो अफेक्टेड एरिया रहता है वो सोलन रहता है, सूजन रहती है, स्मूथ नजर आता है वो एरिया ड्यू टू सूजन की वजह से, एंड ड्राई हॉट फील होता है, रेड होता है with sensitivity of touch, touch बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर पाता है। एंड जो मोस्ट रिमार्केबल फीचर होता है बेलाडोना का वो है कि जब भी वो अफेक्टेड एरिया को हम टच करते हैं तो बहुत ही गर्म महसूस होता है। तो इस केस को हम बेलाडोना से ट्रीट करते हैं। sunburn की वजह से स्किन पे ब्लिस्टर्स बन गए हों, फेस पे बहुत सारा इरप्शन हो and these eruptions are very sensitive to touch, बाद में ये इरप्शंस ब्लैक कलर में चेंज हो जाते हैं। They sharp pain, burning pain होता हो एंड कोल्ड एप्लीकेशन से या ठंडे पानी से वॉश करने पे पेशेंट को बहुत रिलीफ मिलता है। तो these are the clear cut indications of homeopathic medicine Cantharis. ऐसे में हम पेशेंट को कैंथरिस प्रिस्क्राइब करते हैं। Then we have Apis mellifica. ये मेडिसिन हम sunburn के केस में तब प्रिस्क्राइब करते हैं जब स्टिंगिंग एंड बर्निंग पेन होता हो। पेशेंट का जो अफेक्टेड एरिया रहता है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है to heat, dry and sensitive skin होती है एंड बॉडी में एक टेंडेंसी होती है कि सन से एक्सपोजर हुआ तो देयर इज स्वेलिंग, एंड जो सोलन पार्ट होता है, जो सोलन एरिया रहता है, that is very sensitive to touch. Blister formation होता है एंड उसमें पानी भरा हुआ रहता है and stinging and burning pain होता है उसमें। तो वैसे में हम पेशेंट को एपिस मेलिफिका प्रिस्क्राइब करते हैं। Then we have sulphur. Sulphur बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है sunburn को ट्रीट करने में। जब सन से एक्सपोजर होता है एंड इचिंग स्टार्ट हो जाती है, बहुत ही अनहेल्दी एंड ड्राई स्किन होती है पेशेंट की, बहुत सारे पिंपल्स लाइक इरप्शंस होते हैं, इचिंग बहुत सीवियर होती है, पेशेंट लगातार स्क्रैच करता है एंड फिर उसकी वजह से बर्निंग होती है अफेक्टेड एरिया में। वैसे केसेस में भी जहां प्रीवियसली हिस्ट्री रही हो sunburn की एंड उसको लोकल एप्लीकेशन या एक्सटर्नल ऑइंटमेंट्स लगा के बस उसको सप्रेस किया गया हो, उन केसेस को भी ट्रीट करने में सल्फर बहुत ही इफेक्टिव homeopathic medicine है। तो ये थी कुछ homeopathic medicine जो हम sunburn को ट्रीट करने के लिए यूज करते हैं। अब कई लोगों के मन में ये सवाल होगा कि मेडिसिन तो बता दी मैडम ने, डोजेस या पोटेंसी कौन सी लेनी है। तो अगर आप बिगिनर हैं तो आपको थर्टी सेज पोटेंसी ट्राई करनी चाहिए। डोजेस कितने लेने हैं तो सोने से पहले तक आपको तीन डोज कंप्लीट कर लेना है। लाइक like अगर आप मान लिया आपका सन एक्सपोजर हुआ, फिर दो बजे के आसपास दोपहर को आपने नोटिस किया कि आपकी स्किन पे sunburn दिख रहा है, तो आप पहला डोज दो बजे ले लो, फिर सेकेंड डोज पांच बजे लो शाम को, एंड थर्ड डोज आठ बजे ले लो सोने से पहले। इंप्रूवमेंट कब तक देखने को मिलेगा तो there are fair enough chances कि जब आप सुबह जागो सोने के बाद तो आपको अच्छा खासा इंप्रूवमेंट देखने को मिल सकता है। अगर थोड़ा इंप्रूवमेंट देखने को मिल रहा है तो आपको नेक्स्ट डे भी एक या दो डोज मेडिसिन की रिपीट करनी चाहिए। homeopathy का एक गोल्डन रूल होता है कि the better you feel the minimum dose you should take. जैसे जैसे आप अच्छा फील करते रहते हैं तो जो भी डोज है वो हम कम करते हैं पेशेंट के अंदर, लाइक थ्री डोज से फिर दो, और फिर अगर आप उससे भी अच्छा फील कर रहे हैं तो फिर सिंगल डोज लेना है।
अगर आपको फिर भी कोई फायदा नहीं हो रहा है मेडिसिन से तो आपको किसी अच्छे होम्योपैथ को कंसल्ट कर लेना चाहिए। सो, आज की इस वीडियो में इतना ही। मेरा ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट में लिखकर बताएं। ऑल्सो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक ज़रूर करें, इससे मुझे थोड़ा मोटिवेशन मिलता है ताकि मैं और अच्छे अच्छे टॉपिक्स पे वीडियोस लेके आ सकूं आपके लिए। ऑल्सो अगर आपकी कोई क्वेरी हो, आप किसी एक स्पेसिफिक टॉपिक पे चाहते हैं कि मैं वीडियो बनाऊं तो आप मुझे कमेंट में लिख सकते हैं। ऑल्सो अगर आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगा हो तो ये इसे आप अपने फ्रेंड्स के साथ, अपने कोलीग्स के साथ, अपनी फैमिली मेम्बर्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें, उनको भी थोड़ी बहुत नॉलेज हो जाए homeopathy के बारे में। सो, आज बस इतना ही। मिलूंगी the CUROPATH के नेक्स्ट वीडियो में किसी दूसरे रेलेवेंट हेल्थ टॉपिक के साथ, किसी दूसरी वंडरफुल homeopathic medicine के साथ। जब तक के लिए आप अपना अपनों का ध्यान रखें। Do take very good care of yourself and your family members, and of course thank you so much for watching.